इंडिया वो फिलाल पीछे चल रही है अब ऐसे में हर किसी के मन में ये सवाल आ रहा है कि जब जेल में बैठे हुए इमरान खान तो आखिर ये नेता जीत कैसे जा रही है क्या इमरान खान के पॉपिलारिटी इतनी जादा है कि वो जेल में बैट कर भी लोगों के दिलों में राज कर रही है अब आप इसके पीछे के strategy समझे strategy समझने से पहले एक सवाल लोगों के मन में जो है जाहिर सी बात ही आ रहा है और वो ये है कि अब जब लोग जीत रही है जो इमरान खान के समर्थक हैं जो इमरान खान के नेता है क्योंकि आप वो वक्त याद कीजिए जब सेना की तरफ से कुछ इस तरीके से शडियंत्र रचा गया कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान की जो पाटी है उसका जो चुनाव चिन था यानि की बैट उसे पूरी तरीके से रध कर दिया एक तुनाई नहीं एलेक्शन कमीशन की तरफ से इमरान खान की जितनी रैलिया होनी थी जुनावी रैलिया उन सबी को भी रध कर दिया गया साफ तो और पर कागए क्या कोई भी रैली नहीं कर सकते हैं therefore लोगों के दिलों में राज करने लग गए लेकिन आप ये भी समझे कि ये जो चुनावी नतीजे सामने आ रही है सिर्फ इम्रान खान की जीत नहीं है ये जीत है उस जनता की भी जो इस बात के लिए साफ तोर पर कह रही है कि अब हम सेना के खिलाफ हला बोलने के लिए तयार है क्योंकि पाकिस्ताणी सेना जो है किस तरीके से हमने देखा पिछले दिनों जनर्रीस को जिटाने के लिए हर मुम्किन से बीच में अब यह समझे कि सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि आकि इम्रान खान जीते तो जीते कैसे भाई जब उन्होंने चुनावी रेलिया नहीं की उनके पार्टी का चुनाव चंता वो बैन कर दिया गया तो मैं आपको बताते हुए बड़ी आसान सी स्ट्राटेजी ज करने सकते पर उन्हों स्टमाल किया सोचल मीडिया के जरिये ँम्रान खान ने बट दर्टी करने शुरू की और आप याद किजे वह वोग्त जब पहली बट्टी die जो है इमरान खान के तरह से की कि उसमने उन वह नजर भी आते थे सिर्फ उनका भाशन चलता था और भाशन में सर्फ उनकी फोटो नजर आती थे और पीछे बैंग्राउंड में जो है वहां पर उनकी आवाज जो है वो साफ तोर पर सुराई देती थी जब उनकी पहली रैली हुई थी तो एक लाग से जादा लोग पहुचे थे अब इन सब का लबो लुबाब ये हुआ कि चुनावी नतीजे जित्ते में इम्रान खान नजर आ रहे हैं लेकिन खेर कहा तो ये भी जा रहा है कि अब निर्दलिया उम्मीदवार जो है अब वो गले की फांस बन चुके हैं पाकिस्तानी सेना के आला कि ये भी का जा रहा है कि बंदूक की नोक पर जो है इम्रान खान के ये जो नेता है इन्हें किसी भी पार्टी के वोट करने के लिए जो है या मालीजे नवाज शरीफ की बात कर ले बिलावल बुट्टो की बात कर ले दोनों ही पार्टीों को जो है सपोर्ट करने के लिए बंदूक की नोक पर जो ह लेकिन आप इन सब कर निस्करश ये समझें कि आप जब चुनावी नतीजे सामने आए तो एक बात तो साफ हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की जनता पाकिस्तान की सेना के खिलाफ खुलकर अब मोर्चा खुल चुकी है झाल झाल